दोस्तों, मेरी बहुत इच्छा थी कि मेरे इस bird house में कोई तो बर्ड चिड़िया आकर के रहे, लेकिन ये इच्छा मेरी अभी कुछ दिन से पूरी हो गई है। मुझे जो है ये बर्ड का, चिड़ियों का जोड़ा जो है इस bird house के आसपास दिख रहा था, तब मैंने चेक करा। ये जो मैं क्लिपिंग ले रही हूँ दोस्तों, मैं बहुत दूर से ले रही हूँ अपने कैमरे को जूम करके, तो थोड़ा सा इतना अच्छा वो नहीं आ रहा है, इसीलिए कि हम पास जाएंगे तो ये उड़ जाएगी और ये मैं आपको दिखा नहीं पाऊँगी। तो पहले जहाँ पर ये bird house रखा था दोस्तों, डेढ़ साल रखा रहा, कोई भी चिड़िया इसमें आकर के नहीं रही और मैं अक्सर चेक करती रहती थी। फिर बाद में मैंने इसको अपने पेड़ों के बीच में लटका दिया। तो जो था अभी फरवरी में शायद इनका अंडा देने का समय होता है, तो इस दो चिड़िया देखो ये दोनों दिख रही ऊपर बैठी हुई है डाल में, इन्होंने अपना घर बना लिया और इसमें आकर के रहने लगी। अंडे दिए कि नहीं दिए मुझे नहीं पता है, तो अभी क्योंकि मैं खुद ही डर के मारे इसके पास नहीं आती थी कहीं ये घर छोड़ ना दें अपना। तो आज जब चिड़िया उड़ गई हैं तो मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। देखिए इसमें कितना सारा ये सब इसने अपना घोंसला बना रखा है। मैं इतना ज़रूर करती हूँ कि इसके आसपास जो है बजरी के दाने डाल देती हूँ। पानी आनी तो टेरेस में मेरे बहुत सारा है, फ़िश वगैरह जो इसमें रखते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो आप भी अगर bird house रखना चाहते हैं अपने गार्डन में तो ये ध्यान रखिए कि उनको प्लांट्स के बीच में रखिए जहाँ birds अपने आप को सिक्योर फील करें, और बार-बार उनको डिस्टर्ब मत करिएगा कि वो उड़ के <laughs> चली जाए वहाँ से। साथ में दोस्तों पेशेंस भी बहुत रखिएगा, क्योंकि हमारा भी रिज़ल्ट जो है काफ़ी दिनों बाद ये मिला है, लेकिन हाँ बड़ा अच्छा लग रहा है देख करके।